हेलो फ्रेंड्स, आज हम tripura history के एक बहुत ही इम्पोर्टेंट राजा रहे birchandra manikya, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे era of modernisation शुरू होता है tripura में और इन्हीं को कहा जाता है architect of modern history of tripura. इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं बता देता हूँ कि इससे पहले हमने और भी बहुत सारे वीडियो बनाए tripura history के ऊपर, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे जाके आप इनसे पहले जितने भी राजा रहे हैं उन सब के बारे में देख सकते हैं। तो महाराजा birchandra manikya के बारे में अगर बात करना शुरू करें तो हम इससे पहले उनके पहले जो राजा रहे ईशान चंद्र माणिक्य, उनके बारे में थोड़ा देखना पड़ेगा। तो ईशान चंद्र माणिक्य का देहांत होता है 1862 में। उनके देहांत के साथ साथ ही राजा कौन बनेगा वो लेके राजपरिवार में दिक्कतें शुरू हो जाती है। तो ईशान चंद्र माणिक्य के जो बेटे रहे वो बहुत ही छोटे थे उस समय, इसी की वजह से उनको राजा नहीं बनाया जाता है, ये राजमाला में देखा गया है या बोला गया है। लेकिन कुछ इतिहासकारों के मुताबिक ये भी है कि जो ईशान चंद्र माणिक्य के जो बेटे रहे वो संगीत में इतना मग्न हो चुके थे कि वो राजपाट के काम में उनको दाखिल देना या उनको बैठाना किसी भी तरीके से सही नहीं समझा गया बाकी लोगों के ज़रिए, इसीलिए उनको वही नहीं बैठाया गया। इसके चलते birchandra manikya जो उनके वैमात्रिक भाई थे या ब्रदर थे उनको बैठाया गया। लेकिन उनको बैठाते ही उनके जो और दो भाई थे नीलकृष्ण ठाकुर और चक्रध्वज, वो जाके ब्रिटिश कोर्ट में जाके एक अर्जी दर्ज करके आए कि जो राजा है वो birchandra manikya नहीं हो सकते, उनका दावेदारी भी है। चक्रध्वज भी अपना दावेदारी दे रहे थे, नीलकृष्ण ठाकुर भी अपना दावेदारी दे रहे थे। तो इसके चलते ये जो पूरा सिलसिला चलता रहा, ये सिलसिला चलता रहा 1870 तक। तब तक ये birchandra manikya ही राजा थे, लेकिन उनको पूरा राज्याभिषेक नहीं करवाया गया, ये डिफेक्टो राजा के तौर पे काम कर रहे थे। फिर आगे चल के नाइन्थ मार्च 1870 को जो कोर्ट पे केस चल रहा था उसका सुराह हुआ और उसके जो राय निकला वो ये निकला कि birchandra manikya ही राजा रहेंगे, बाकी जो दो लोग अपना दावेदारी दे रहे थे उनके दावेदारी खारिज कर दिया गया और birchandra manikya को राजा घोषित कर दिया गया। तो उनका राज्य अभिषेक हुआ नाइन्थ मार्च 1870 में। लेकिन ये जो पीरियड रहा 62 से लेके 70 तक, ये 62 से लेके 70 तक का पीरियड जो है, ये पीरियड birchandra manikya के लिए बहुत ही दिक्कत से भरी हुई रही। 62 से लेके 70 यानी 69 या 70 आप मान सकते हो, 70 तक, इस पीरियड में बहुत सारा चुनौती का सामना करना पड़ा birchandra manikya को। सबसे पहला जो चुनौती रहा वो रहा अपने परिवार से ही। परिवार में इतने सारे दिक्कतें चल रही थी, घर के बहुत लोग उन पे जो राज्य अभिषेक होने की दावेदारी चल रही थी उस पे राजी नहीं थे। इसके इनके जो भाई रहे दोनों कोर्ट पे जाके अर्जी डाले आए हुए थे।
इसके अलावा birchandra manikya का दिक्कत वो भी था कि जो ईशान चंद्र माणिक्य के जो बेटे थे उनके लिए भी उनके सहानुभूति जो थे वो लोग भी चाह रहे थे उसकी उनके बेटे को बनाया दिया जाए। इसी के चलते वहाँ से भी थोड़ा प्रोटेस्ट आ रहा था। तो वो सारे प्रोटेस्ट को मैनेज करते हुए महाराजा birchandra manikya पूरा संभाल के वो उनका राज्याभिषेक हुआ नाइन्थ मार्च को। ये तो एक दिक्कत रहा। दूसरा जो दिक्कत रहा वो रहा बिपिन बिहारी गोस्वामी के तरफ से। बिपिन बिहारी गोस्वामी ईशान चंद्र माणिक्य के टाइम पे बहुत ही स्ट्रांग होल्ड रखते थे tripura के राजनीति के ऊपर। तो tripura में जितने भी स्टेप लिया जा रहा था उस समय, खास करके ईशान चंद्र माणिक्य के टाइम पे बहुत सारा स्टेप लेना पड़ा ज़बरदस्ती, ताकि जो इकोनॉमिक क्राइसिस आया हुआ था उसको संभाला जाए। इससे पहले जो राजा रहे वो पैसे को उस ढंग से खर्च नहीं कर पाए, इसलिए वहाँ पे इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया एक टाइम पे। उस क्राइसिस को संभालने के लिए ईशान चंद्र माणिक्य ने बहुत सारे स्टेप लिए थे। उनमें से एक स्टेप ये था कि बिपिन बिहारी गोस्वामी के हाथ में पूरे कंट्रोल को दे देना। तो इससे क्या हुआ, बिपिन बिहारी गोस्वामी अपने हाथ पे पूरा जो राजनीतिक कार्यकलाप था वो पूरा कंट्रोल अपने हाथ में ले लिए थे। ईशान चंद्र माणिक्य के देहांत के बाद वो कंट्रोल अपने हाथ से नहीं छोड़ रहे थे, इसके चलते जो राजपाट है वो दिक्कत आ रही थी। उस राजपाट को सही में ट्रैक पे लाने के लिए बीरचंद्र को बिपिन बिहारी गोस्वामी को दबाना पड़ा और फिर बाद में उनको इम्प्रिजेंट करके वहाँ से उनके हाथ पे जो पावर्स था, कंट्रोल था, उसको उन्होंने अपने हाथ पे ले लिया। तो ये दो मेजर स्टेप उनको लेना पड़ा अपने राज्य अभिषेक से पहले। तीसरा जो सबसे खतरनाक स्टेप उनको संभालना पड़ा या उसको दबाना पड़ा वो था Jamatia Revolt। ये tripura के हिस्ट्री में एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग इवेंट है। इसको जानने के लिए हमने अलग से एक वीडियो बना के रखे हैं Jamatia Revolt के ऊपर। वो वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहेगा, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं इस Jamatia Revolt के ऊपर कैसे ये रिवोल्ट संगठित किया गया, कैसे ये रिवोल्ट को आगे बढ़ाया गया और कैसे इसको लास्ट में दमन किया गया। तो यहाँ पे यही बता देते कि ये जो रिवोल्ट लड़ी गई थी ये परीक्षित के अगुवाई में लड़ी गई थी। परीक्षित जमातिया करके एक, एक व्यक्ति थे जिन्होंने इस रिवोल्ट को लीड कर रहे थे, इनको दबाया गया। बाद में ये रिवोल्ट महाराजा birchandra manikya को आसानी से इसको ख़त्म कर पाए जब परीक्षित को समझाया गया, परीक्षित को मनाया गया। तो ये तीन मेजर स्टेप इनको लेना पड़ा उनके राज्य अभिषेक से पहले। राज्य अभिषेक के बाद उनका जो पूरा पूरा मोटो रहा वो पूरा का पूरा डेवलपमेंट की तरफ था। कैसे tripura को आगे चल के डेवलप किया जाए उसके ऊपर उनका मेन मोटो था।
इसके बीच हमें और एक चीज़ का पता चलता है कि उस समय ब्रिटिश गवर्नमेंट जो था वो बंगाल में अपना वर्चस्व पूरा कायम कर चुका था। इसके साथ साथ tripura की जो प्लेन एरिया है, खास करके चकला रोशनाबाद का जो पार्ट है, वो उनके हाथ पे चला गया था, उनके अंडर में चला गया था। इसके चलते tripura की जो बॉर्डर है, बॉर्डर एरिया के साथ उनका डायरेक्टली कनेक्शन हो गया था। तो इसके चलते tripura के बॉर्डर के जो साउथ पार्ट है, तीन पार्ट में डिवाइड किया हुआ था। उन पार्ट में से साउथ पार्ट से खास करके कुकी कम्युनिटी के लोग वहाँ पे चकला रोशनाबाद के अंडर में बहुत सारे जगह पे डकैती करने लगे थे। इसको रोकने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक चिट्ठी भेजी थी महाराजा birchandra manikya को, लेकिन birchandra manikya उसके ऊपर अच्छे से कार्रवाई नहीं कर पाए। इसी के चलते पहली बार ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा ए डब्ल्यू बी पावर को नियुक्त किया गया as a political agent. So this was the first step by the British government in in tripura politics. तो tripura पॉलिटिक्स के ऊपर, tripura की जो राज परिवार के ऊपर जो दाखिल आना, वो डायरेक्टली यही से शुरू होता है। तो फर्स्ट पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? ये थे ए डब्ल्यू बी पावर। इनको कौन नियुक्त किया था? इनको नियुक्त किया गया था लॉर्ड मायो के द्वारा थर्ड जुलाई 1871 को। इसके बाद देखा जाता है कि जब टाइम टू टाइम ये पॉलिटिकल एजेंट चेंज होते रहे, फिर बाद में पहली बार ऐसा नौबत आया कि tripura से ही एज ए त्रिपुरान रेसिडेंट किसी एक व्यक्ति को पॉलिटिकल एजेंट बनाया गया। वो कौन थे? वो थे उमाकांत दास। तो he was the first Tripura resident people who appointed as a political agent. इसके अलावा महाराजा birchandra manikya ने एक कोर्ट बनवाया था जिसको कहा गया खास अपीलेट कोर्ट। ये प्रिवी काउंसिल ऑफ ब्रिटेन की जो प्रोसेस है या जो स्ट्रक्चर है उसको अनुकरण करते हुए ये बनाया गया था, ताकि जितने भी केसेस आता है उसके इस केसेस को आसानी से जज के द्वारा उसको सॉल्व किया जाए। इसके लिए दो जज भी नियुक्त किए गए थे। फिर अगले जो स्टेप्स वो धीरे-धीरे लेते रहे, उनमें से कुछ स्टेप अगर हम देखें आगे चल के वो ऐसे है कि उन्होंने एक्साइज डिपार्टमेंट बनवाया, अलग से स्टाम्प डिपार्टमेंट भी बनवाया। tripura को तीन पार्ट में डिवाइड किया। ये एक बहुत ही बड़ा स्टेप था। पूरा जो tripura था, खास करके हिल tripura, प्लेन एरिया को छोड़ के हिल tripura को तीन पार्ट में उन्होंने डिवाइड कर दिया।
ये डिवीजन का कारण उनके द्वारा बताया गया कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर, एडमिनिस्ट्रेशन के लिए आसानी हो या प्रोसेस जो जितने भी स्टेप्स लिया जाए, जितने भी रिफॉर्म्स लाया जाए, वो आसानी से हर एक जगह पे पहुंच जाए, इसके लिए पार्ट को डिवाइड किया जाना ज़रूरी था। तो वही पार्ट आगे चल के तीन डिस्ट्रिक्ट में बन गया और फिर आगे चल के ये चार डिस्ट्रिक्ट हुआ और बाद में अभी रिसेंटली ये टोटल आठ डिस्ट्रिक्ट है tripura में। फिर आता है सेंसस 1872, वो वक्त था जब tripura में सेंसस हुआ पहली बार। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन रहेगा आपके लिए, आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करिए कि इंडिया में पहली बार सेंसस कब हुआ। तो उसी को कॉपी करते हुए, उसी के अनुकरण में tripura में भी सेंसस शुरू हुआ, ये हुआ 1872 में। तो आपको कमेंट करना है कि इंडिया में कब ये सेंसस शुरू हुआ। तो ये सेंसस हमें क्या बताता है, पॉपुलेशन की जो डायनामिक्स है उसके बारे में हमें बताता है। क्या डायनामिक्स है कि नॉन ट्राइबल पॉपुलेशन जो थे tripura में 1872 यानी फर्स्ट सेंसस के टाइम पे वो था 30%, और फिर 2011 सेंसस के अनुसार अगर हम देखें तो वो चेंज होके 69.95% यानी लगभग 70% हो गया नॉन ट्राइबल पॉपुलेशन। तो ट्राइबल पॉपुलेशन जो एक टाइम पे 70% था वो कम होते होते अभी 30% पे आ चुका है। तो ये हमारा सेंसस डाटा हमें ये बता रहा है। इसके अलावा birchandra manikya के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया एक व्यवस्थापक सभा है जो खास करके लेजिस्लेटिव जो काउंसिल है उसी के अनुकरण में बनाया गया, ताकि कोई भी स्टेट पॉलिसी हो, कोई भी स्टेट की ऊपर लिया गया डिसीजन हो, उसको लागू किया जाए, उसको आसानी से एक साथ बैठ के उसके ऊपर डिस्कस किया जाए, इसीलिए यह व्यवस्थापक सभा बनाया गया था। इन्होंने तीन एक्ट लागू किए थे, police, excise and land reforms के ऊपर। फिर tripura में एक हॉस्पिटल बनाया गया, पहला हॉस्पिटल है tripura में, वो एक्चुअली एक डेंटल हॉस्पिटल है, ये हुआ 1873 में। तो tripura में सबसे पहला हॉस्पिटल कौन सा बना, ये बना डेंटल हॉस्पिटल, ये बना 1873 में। फुल फ्लेजेड हॉस्पिटल बना विक्टोरिया मेमोरियल, ये बना राधा किशोर माणिक्य के टाइम पे। वो हम अगला जो हमारा वीडियो होगा जहाँ पे हम राधा किशोर माणिक्य के बारे में बात करेंगे, वहाँ पे देखेंगे वो विक्टोरिया मेमोरियल कैसे बना, इसके बनने के पीछे की कहानी और इसके जो नाम है विक्टोरिया मेमोरियल वो कैसे चेंज होके इंदिरा गांधी मेमोरियल हॉस्पिटल बन गया, वो भी हम देखेंगे। 1874 में बन गया अगरतला म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, फिर 1875 में बन गया अगरतला पोस्ट ऑफिस। अब ये देखो क्रोनोलॉजी देखने से हमें ये पता चलता है जो मॉडर्नाइजेशन वो कितनी तेजी से tripura में हो रहा था उस समय, जो पूरा का पूरा birchandra manikya के क्रेडिट में आता है। फिर 85 के बाद 89, 1789 में क्या हो गया, स्लेवरी जो है वो एबोलिश किया गया birchandra manikya के द्वारा। तो यहाँ पे कुछ बुक में ये दिखा गया है कि ये 1878 है, तो या ये 1878 होगा कि 79 होगा, ये आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके बताइए, देखते हैं कौन सा सोर्स से आपको क्या मिल रहा है। तो ये जो स्लेवरी प्रैक्टिस है इसको एबोलिश किया birchandra manikya ने। फिर कुछ ही दिन बाद 1889 में सती प्रथा जो चल रहा था बहुत सालों से, इसको भी बैन करवाया गया। ये बन, ये बैन हुआ 22 मई 1889 को। तो ये जो सती प्रथा है ये एक्चुअली एंशिएंट इंडिया के, के ऊपर अगर हम स्टडी करें वो देखते हैं कि सती प्रथा कभी भी एंशिएंट इंडिया में या वैदिक पीरियड में नहीं था। ये प्रथा कब शुरू हुई? ये शुरू हुई थी गुप्त पीरियड में। गुप्ता डायनेस्टी का जो पीरियड था उस समय ये सती प्रथा शुरू हुआ और फिर बैन हुआ अंग्रेज़ों के टाइम पे। इस सती प्रथा को बैन करने के पीछे की जो इंडिया के रिफॉर्मिस्ट थे वो थे राजा राम मोहन रॉय। और tripura में अगर हम इसके ऊपर बात करें तो इस बैन करने के पीछे की सबसे ज़्यादा क्रेडिट जाता है वो है birchandra manikya को। फिर बना birchandra manikya की जो एजुकेशनल रिफॉर्म है या एजुकेशन के ऊपर उनकी जो दिलचस्पी है वो अगर हम देख सके तो देख पाते हैं उनके जो उनके द्वारा एस्टेब्लिश किया गया अगरतला गवर्नमेंट हाई स्कूल। ये पहला हाई स्कूल है, ये बना 1890 को, 15 दिसंबर 1890 को ये गवर्नमेंट हाई स्कूल घोषित किया गया। लेकिन ये जो उमाकांत एकेडमी है ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था नाइनटीन 1862 में। ये एस्टेब्लिश्ड हुआ 1862 में, इसको हाई स्कूल का दर्जा मिला ये 1890 को, 15 दिसंबर 1890। और फिर बाद में इसका जो नाम जो है वो चेंज हो गया उमाकांत एकेडमी, ये हुआ 1904 को, जब राजा थे राधाकिशोर माणिक्य और उनके जो एजुकेशन मिनिस्टर थे वो थे या मंत्री थे वो थे उमाकांत दास, तो उन्हीं के नाम से ये रखा गया उमाकांत एकेडमी। वही टाइम पे हम और एक स्कूल का उद्घाटन होते हुए देखते हैं, वो है तुलसीवती बालिका विद्यालय। ये, ये जो एमटीबी है यानी महारानी तुलसीवती, ये महारानी तुलसीवती स्कूल का एस्टेब्लिश्ड हुआ या एस्टेब्लिशमेंट किया गया 1894 को। उस समय राजा जबकि थे महाराजा birchandra manikya, लेकिन उनके जो बेटे थे राधाकिशोर माणिक्य, उनके पत्नी थी ये महारानी तुलसीवती देवी, तो उन्हीं के नाम के अनुसार में ये रखा गया महारानी तुलसीवती बालिका विद्यालय। ये जो तुलसीवती देवी थी वो एक सोशल रिफॉर्मिस्ट थी। सोशल रिफॉर्म में उनका बहुत सारा एक्टिविटीज़ देखा गया, साथ ही साथ एजुकेशन में, खास करके महिला एजुकेशन में उनकी जो दिलचस्पी थी वो भी देखने लायक थी। इसी के लिए उनके नाम से ही ये स्कूल रखा गया।
जबकि वो एस्टेब्लिश्ड हुआ 1894 को। इसके अलावा अगर हम देखें कि महाराजा birchandra manikya के टाइम पे ही सबसे पहली बार बंगाली लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया। महाराजा birchandra manikya ना तो सिर्फ सोशल रिफॉर्मिस्ट थे, ना तो सिर्फ एजुकेशनलिस्ट थे, ना तो सिर्फ अच्छे राजा थे, साथ ही साथ वो लिटरेचर के ऊपर भी उनका बहुत स्ट्रांग होल्ड था। तो उन्हीं के टाइम पे एक सिंगर हुआ करते थे जादू भट्ट, तो उनको उन्होंने तानराज का टाइटल दिया था। इसके अलावा वो खुद बहुत सारे लिटरेरी वर्क पे ध्यान दिया था। उसका अगर हम देखें तो उनमें से आता है प्रेम मरीचिका, अकाल कुसुम, उच्छ्वास, झूलन, हरि, सुहाग, ये सारा लिटरेरी वर्क उनके द्वारा खुद किया गया था। तो इससे हमें पता चलता है birchandra manikya intellectual, social reformist, educationalist, साथ ही साथ एक अच्छे पोएट भी थे। birchandra manikya का शासनकाल में एक बहुत बड़ा टर्नओवर आया जब उनकी पत्नी भानुमति देवी का देहांत हुआ। भानुमति देवी का देहांत के बाद वो पूरी तरह टूट चुके थे। फिर वो इससे उभरने के लिए वृंदावन में चले गए थे। फिर वहाँ से वृंदावन से लौटते वक्त उनका मुलाकात होता है कर्नल मोहिम देवबर्मन से। कर्नल मोहिम चंद्र ठाकुर जो थे वो tripura राजघराने से ही थे, लेकिन वो कलकत्ता में बसे हुए थे। राज परिवार के होने के साथ साथ वो एक अच्छे एजुकेशनलिस्ट भी थे। तो उनका जो उठना बैठना था वो टैगोर फैमिली जो है उस समय उन टैगोर फैमिली के साथ उनका अच्छा रिलेशन था। इसी के चलते रविन्द्रनाथ टैगोर से उनका मुलाकात होता था। तो उस समय रविन्द्रनाथ टैगोर का एक बुक निकला था भग्न हृदय, तो उसी बुक को उन्होंने birchandra manikya के हाथ पे दिए थे जब वो लौट के आ रहे थे वृंदावन से। तो वो बुक पढ़ के वो इतने खुश हुए, इतने अच्छे लगा वो बुक, इतना अच्छा लगा वो बुक उनको कि वो रविन्द्रनाथ से मिलने के लिए महिम चंद्र देवबर्मन से गुजारिश करने लगे। फिर महिम चंद्र देवबर्मन उनकी अगुवाई में ही birchandra manikya को रविन्द्रनाथ टैगोर से जाके मिलवा दिए। वो मुलाकात एक ऐसी मुलाकात थी, इसके चलते tripura history में रविन्द्रनाथ टैगोर एक बहुत ही इम्पोर्टेंट व्यक्ति बन गए। आगे हम देखेंगे tripura में के साथ रविन्द्रनाथ टैगोर का रिश्ता कैसे बने रहा, कैसे उनके इंस्ट्रक्शंस tripura history में या tripura के बहुत सारे जो इवेंट है उसमें कैसे डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करता था, वो हम किसी और एक वीडियो में जहाँ पे हम tripura एंड रविन्द्रनाथ के ऊपर बात करेंगे वहाँ पे हम देखेंगे। birchandra manikya की एक बेटी थी अनज्ञा मोहिनी देवी, वो भी पोएट थी। उनके द्वारा भी लिखी गई कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट लिटरेरी वर्क है जिनमें है कनिका, लोकगाथा, प्रीति एटसेट्रा। birchandra manikya की जो लेटर स्टेज है उसमें हम देखते हैं कि वो पूरे के पूरे राजपाट से उनका मन उठ गया था और वो फुल फोटोग्राफी और पेंटिंग के ऊपर बहुत दिलचस्पी लेने लगे। इसके चलते अच्छा चीज़ ये हुआ कि वो फ्रांस से एक फोटोग्राफर, एक पेंटर को बुलवाए, फिर बहुत सारा पेंटिंग जो tripura के राजघराने की है उनको बनवाया गया, फोटोग्राफी लिया गया। वो सारा फोटोग्राफी पेंटिंग अगर आप कभी tripura के म्यूज़ियम में जो उज्जैन पैलेस है वहाँ पे घूमने आएंगे, वहाँ पे देख सकते हैं। वो फोटोग्राफीज, वो पेंटिंग आज भी वहीं पे है। वो इसके लिए जो पूरा क्रेडिट जाता है वो birchandra manikya को ही जाता है। एक हिस्टोरियन थे सुरेंद्रनाथ सेन, वो कहते थे कि birchandra manikya is the Vikramaditya of tripura. अगर इनकी इनिशिएटिव ऐसा ना होता तो tripura की जो आज की जो स्ट्रक्चर है, जो मॉडर्न tripura अगर हम कहते हैं, तो वो भी उतना मॉडर्नाइजेशन नहीं हो पाता अगर उनकी स्टेप अच्छे से नहीं लिया गया होता, अगर वो उन सारे स्टेप को लागू नहीं कर पाते। तो birchandra manikya का देहांत होता है 11 दिसंबर 1896 को। उनके देहांत के बाद जो युवराज थे उनका राज्याभिषेक हुआ राधा किशोर माणिक्य को। अगला जो वीडियो हमारा रहेगा उस वीडियो में हम राधा किशोर माणिक्य के ऊपर पूरे डिटेल में बात करेंगे, देखेंगे उनके हाथ से या उनके द्वारा वो मॉडर्नाइजेशन को कैसे आगे बढ़ाया गया। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.